आजकल के भाग दौड़ के वातावरण में जहां प्रदूषण दिन पर दिन बढ़ रहा है, जहां अर्बनाइजेशन यानी शहरों का फैलना थम नहीं रहा है, वहां पर एक बीमारी ऐसी है जो अपना रूप दिन पर दिन बदल रही है और यह बीमारी भयावह होती जा रही है, स्पेशली बच्चों में। हाँ, आज हम बात करते हैं चाइल्डहुड अस्थमा की। आपने खबरों में सुना होगा कि जैसे ही ठंड अपना पैर पसारते हैं, जैसे ही नवंबर, दिसंबर, जनवरी के महीने आना शुरू करते हैं, बच्चों में अस्थमा की दिक्कत बढ़ती चली जाती है। स्पेशली उन शहरों में जहां पर पॉल्यूशन काफ़ी ज़्यादा है, जैसे metropolitan cities, Delhi NCR, Bangalore, Hyderabad, Kolkata इत्यादि। अब यह देखते हैं कि अस्थमा होता क्या है और ये कैसे होता है। तो अस्थमा या दमा यह सिर्फ बूढ़ों और वयस्कों की बीमारी ही नहीं रही है, अब यह बच्चों में भी काफ़ी घर कर चुकी है तथा अपना विकराल रूप लेने वाली है। अस्थमा में जो हमारे लंग्स के यानी हमारे फेफड़ों की जो नलियां होती हैं वह सिकुड़ जाती हैं यानी संकुचित हो जाती हैं, जिस तर, जिसकी वजह से बच्चे को प्रॉपर एयर वेंटिलेशन नहीं मिल पाता है तथा बच्चे के शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। अब नज़र डालते हैं कि यह क्यों होता है अस्थमा एक बच्चे में। तो जो सबसे मुख्य कारण देखा गया है वो है जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन, यानी लगभग 80 से 90 प्रतिशत बच्चे जिनमें अस्थमा होता है उनमें कोई ना कोई पेरेंट्स अस्थमा से या एलर्जी से ग्रसित जरूर होता है। पेरेंट्स नहीं तो जो उसके दोनों परिवार की तरफ नाना नानी, दादा दादी, कहीं ना कहीं यदि अस्थमा या दमा की हिस्ट्री नहीं होती है तो एलर्जी की हिस्ट्री ज़रूर होती है। अब यह जो जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन होता है, जब इसमें कोई पॉल्यूशन ट्रिगर करता है या कोई एलर्जन ट्रिगर करता है, जैसे पॉलन ग्रेन, धुआं, यहाँ तक कि घर में जलने वाले धूप बत्ती, अगरबत्ती, पेरेंट्स अगर डीओ यूज़ करते हैं, कोई परफ्यूम यूज़ करते हैं, यदि आपके घर में कारपेट्स हैं जिनसे धूल उड़ती है, यहाँ तक कि यह देखा गया है कि जो घर में रोज़ाना साफ़ सफाई होती है झाड़ू से जिसमें धूल उड़ती है, उससे भी अस्थमा ट्रिगर कर सकता है। अब आते हैं इसके लक्षणों में। अस्थमा में सबसे बड़ा जो लक्षण होता है वो सर्दी और खांसी का होता है। इसमें जो खांसी होती है वो रात के समय में काफ़ी बढ़ जाती है, बच्चे की नींद खुलने लगती है खांसी की वजह से। दूसरा, जब यह खांसी बढ़ जाती है और कोई भी हम इंटरवेंशन नहीं करते हैं तो बच्चे को सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। बच्चे की सांस से जब भी वो सांस छोड़ता और लेता है तो एक सीटी जैसी आवाज़ आने लगती है।
यदि आपके बच्चे में यह लक्षण है, उसको सांस लेने में दिक्कत होती है, कोई भी खांसी जो ठीक नहीं हो रही है, 10 दिन 15 दिन से ऊपर हो गए हैं, तो यह अस्थमा का लक्षण भी हो सकता है। अस्थमा के लक्षण में यह निश्चित रूप से आपको करना है कि घरेलू इलाज या कफ सिरप मत दें, अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें जिसमें वह कुछ ऐसी दवाइयाँ, कुछ ऐसी मेडिसिन्स दे जिससे बच्चे का जो ब्लॉकेज है, जो फेफड़े में ब्लॉक है, वो सांस नहीं ले पा रहा है, वह दूर हो। अन्यथा क्या होता है, मैंने देखा है कि जब बच्चे को तेज़ सांस चलने लगती है, सांस लेने में दिक्कत होती है, उस समय दिमाग में भी ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तथा बच्चा काफ़ी बीमार हो जाता है। तो यह लक्षण या यह अवसर हमें नहीं आने देना है। तीसरा चीज़ जो मैंने देखा है स्पेशली इंडियन पॉपुलेशन में, तो जो पेरेंट्स होते हैं बोलते हैं कि उनको नेबुलाइज़र नहीं देना है, नेबुलाइज़र की आदत पड़ जाएगी। तो ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि यदि आपके डॉक्टर ने बच्चे को अस्थमा के लिए नेबुलाइज़र लिखा है, उसको प्रिस्क्राइब किया है, तो यह देना अति आवश्यक है और इस नेबुलाइज़र से कोई भी आदत जैसी चीज़ नहीं पड़ती है।